बिग बॉस 13 के खर्मेर लगने लगा था जैसे कि सिधार शुकला और असीम रियास के बीच की दोस्ती अब दोबारा पन अपने लग गई है लेकिन शो के लास्ट एपिसोड में जो कुछ हुआ उसके बाद लोगों का ये अंदाज अब बिलकुल गलत सावित हो गया मगर जिस तरह असीम ने अपनी टीम को जिताने के लिए गेम में चीटिंग की और सिधार से डरेक्ट पंगे लिए उसे देखकर शो के पुराने कंटेसिंस भड़ा गए है जी हाँ दरसल असीम की हरकत के बाद सिधार ने शो छोड़ने की बात कही है ऐसी में अपशो के कुछ एक्स कंटेसिंस का मानना है कि असीम ने जानवूट कर सिधार को प्रोवोक किया और उन्हें गलत है राया वलम बात कर रहे हैं संभावना सेट, कामया पंजाबी और विंदू दारा सिंकी इन तीनों को ही असीम रियास की हरकत सरा भी पसंद नहीं आई और इसको लेकर इन तीनों ने ही असीम को जम कर लतार लगाई है संभावना सेट ने असीम को लेकर लगातार तीन ट्वीट किये अपने पहले ट्वीट में संभावना ने लिखा है याद है वो डायलोग थपपड से डर नहीं लगता साहब प्यार से लगता है ये असीम वही थपड है अपने दूसरी ट्वीट में संभावना लिखती है He thinks he is the winner already डबंग 4 में वो सलमान खान को रिप्लेस करेगा अपने तीसरी ट्वीट में क्या कुछ लिखा है संभावना ने अब ये देखिए On a serious note, असीम needs help ले जाना उसको पागल खाने था और ले आए बिग बॉस के घर में उसकी क्या गलती थी हमेशा सिधात के सपोर्ट में खड़े रहने वाले विंदुदारा सिंग ने भी असीम पर अपनी बात रखी है असीम पर भड़कते हुए विंदु ने लिखा है कामया पंजाबी भी सिधात की बड़ी सुपोर्टर है असीम का बरताब उन्हें भी काफी पसंद नहीं आया और कल जिस तरह सिधात को उन्होंने इंस्टिगेट किया इसे लेकर कामया ने अपनी राई दी है कामया लिखती है आरे ये चूसलेट असीम, चीटर असीम भी निकला बिग बॉस very clearly said कि घोड़े से उतरना allowed नहीं है खुले आम जूट बोल दिया इसने वैसे आपको बता दें कि असीम और सिधात की लड़ाई के बाद सोशल मीडिया पर भी फैंस के बीच घमासान शुरू हो गया है सिधात के फैंस बार बार असीम रियास को सिधार शुकला से माफी मांगने के लिए मजबूर कर रहे है इतना ही नहीं सिधार शुकला के घर छोड़ कर जाने की धमकी के बाद सोशल मीडिया पर हैश्टेग अपॉलोजाईज टू सिधार शुकला ट्रेंड कर रहा है और अब इस वज़े से एक बार फिर शुकला जी सोशल मीडिया पर छा गए है ज्यादा तर लोग सिधार शुकला को सुपोर्ट कर रहे है वहीं असीम रियास के फैंस भी हार नहीं मानते दिख रहे और असीम के फैंस का मानना है कि उन्होंने कुछ गलत काम नहीं किया लेकिन अब इन दोनों की लडाई अगर आपने भी देखी है तो क्या कहना चाहेंगे आप इन दोनों की लडाई पर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें